Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज डिस्कस करते हैं C प्लस प्लस में कुछ क्वेश्चन हैं, उसको सॉल्व करते हैं। ये आपके सी एस आई टी से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उन सभी में क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे फ्यूचर में जो भी एग्जाम होंगे उन्हें पूछे जाने की पॉसिबिलिटी है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं, आउटपुट बेस्ड क्वेश्चंस। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें है कि पी एच पी स्टैंड्स फॉर। तो पी एच पी जो एक आपकी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, तो पी एच पी का मतलब क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, ये आपकी फुल फॉर्म है पी एच पी की, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है find the output of the following. आपको इस कोड का आउटपुट निकाल के बताना है। Int main function open curly brace int x comma y equal to ten comma z equal to ten, x equal to bracket में y equal equal to z, C out less than less than x return zero. इसमें ऑप्शन दे रखा है A one, B error, C ten one zero और डी ज़ीरो, ठीक है। तो आइए इसका आउटपुट देखते हैं, सोल्यूशन करते हैं इसका। <clears throat> तो इसमें क्या है, मेरा यहाँ पे मेन फंक्शन इंटीजर टाइप का दे रखा है, इंट एक्स वाई जेड आपकी तीन वैल्यू हैं जो कि इंटीजर डेटा टाइप की हैं। वाई की वैल्यू असाइंड है टेन, ठीक है, वाई को यहाँ पे वैल्यू दस दे रखी है, जेड की जो वैल्यू है वो भी टेन असाइन है। और आपसे कंडीशन ये दे रखा है x equal to y equal equal to z, तो वाई और जेड की वैल्यू आप देखो क्या इक्वल इक्वल है, तो हाँ बिल्कुल दस इक्वल इक्वल टू दस, इट मीन्स दोनों पक्ष बराबर हैं, इसलिए y equal equal to z ये करेक्ट बात है। और जब करेक्ट स्टेटमेंट होता है तो आपकी वैल्यू हो, हो जाती है वन, ठीक। तो it means x equal to one आया, यानी x equal to one means x को वन असाइन हो रहा है, ठीक है। और आपको एक्स ही प्रिंट कर रहा है तो एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। तो आपका option one will be correct, ठीक है, ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन है what will be the output of the following C plus plus program. तो सी प्लस प्लस प्रोग्राम की क्या आउटपुट आएगा, ये सी प्लस प्लस में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सी, जावा, सी प्लस प्लस ये आपके सिलेबस में क्वेश्चन है, जितने भी हैं उन सबकी प्रैक्टिस कर डालिए, बहुत आसान होते हैं आउटपुट वाले क्वेश्चन और यही आपको मेरिट हाई बनाने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो hash hash include S T hash include I O stream dot H, तो ये आपका इनपुट आउटपुट स्ट्रीम की एक हेडर फाइल है। वाइड मेन आपका मेन फंक्शन एम्प्टी है, ओपन कर ली उसके बाद int y equal to nine, z equal to two, flat x, ठीक है, फ्लोट एक्स। तो आपकी जो वाई और एक्स जेड जो है वो इंटीजर टाइप के हैं और आपका एक्स जो है वो फ्लोट टाइप का डेटा डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो वाई आपका फ्लोट और एक्स सॉरी एक्स आपका जो फ्लैट डेटा टाइप का है और वाई एंड जेड आपके इंटीजर टाइप के डेटा हैं, ठीक है, डेटा टाइप हैं, ओके। अब x equal to y divided by z ये कंडीशन दे रखा है, तो y divided by z it means y को जेड से भाग करो, जितना आंसर आया वो एक्स को असाइन कर दो। तो वाई को एक्स से डिवाइड करोगे तो फोर पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है। वाई को जेड से भाग करोगे तो फोर पॉइंट फाइव आएगा आपका, ठीक, वो वैल्यू एक्स को डिनोट कर दो, ठीक है, और C out less than less than less than X, ठीक है, तो it means इसका मतलब है कि y को जब जेड से डिवाइड करोगे आप तो फाइव पॉइंट जेड बराबर दो है, five point four point five आएगा, तो इसका मतलब फ्लोट वैल्यू दे रखा तो फोर पॉइंट जीरो वाला आपका ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा, डिवीजन ऑपरेटर लगा है तो इसलिए four point five value correct आएगी, ठीक है, तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट है ना कि बी। ओके, तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपके आउटपुट बेस्ड क्वेश्चन जरूर आते रहते हैं, इसकी वीडियो पॉज करके प्रैक्टिस कर लो, कोई दिक्कत हो तो हमसे पूछ लेना, सेटअप बॉक्स आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और अच्छे से इसको वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लेना, दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कर देना और नए चैनल पर हो तो आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं इस प्रकार के वीडियोज़ अच्छे तरीके से डालूँ तो आपके पास पहुँच जाए इन्फॉर्मेशन, ठीक है। Thank you friends.